Hello friends, welcome to gardening with Hitesh. आज मैं आपसे इस वीडियो में अपनी succulent collection शेयर करूंगा और साथ ही साथ उनके नेम्स भी आपके साथ शेयर करूंगा। तो ये succulent जो आप देख रहे हैं इसका नाम है लैनोफाइलम ओटिफोलियम। सीडम की फैमिली से ही बिलोंग करता है और लीव से काफ़ी इजीली प्रोपोगेट हो जाता है, ये देखिए। और जब हम इसे जो है शेड में रखते हैं तो ये बिल्कुल ग्रीन कलर ले लेता है और धूप में रखने पर इसका कलर जो है हल्का रेड आ जाता है और काफ़ी खूबसूरत और हार्डी प्लांट है। और ये भी सीडम है, इसका नाम है lemon coral sedum, sedum grass भी कहते हैं इसे। और ये इसके लीव्स थोड़े बारीक होते हैं और कटिंग से बहुत ही इजीली ये लग जाता है। और जब पिछले साल मुझे जो है छोटी सी कटिंग इसकी मिली थी नर्सरी से, तो वो मैंने लगाई थी और इस साल मैंने इसे इतना ज़्यादा प्रोपोगेट कर लिया। और ये देखिए जगह जगह मैंने छोटी छोटी दो दो कटिंग्स लगाई थी और इतनी तेज़ी से फैलता है ये। यहाँ भी देखिए वेस्ट कप्स में मैंने लगाया हुआ है और बहुत ही अच्छे से ग्रो करा है। यहाँ भी मैंने दो तीन कटिंग लगाई थी और पूरा पोट अब भरने वाला है। बहुत ही खूबसूरत लगता है इसका कलर भी। और ये है, ये भी सीडम क्लास में ही आता है। ये है सीडम मैकिनॉई या स्टोन क्रॉप भी इसे कहते हैं। और आप बिलीव नहीं करेंगे, लास्ट ईयर विंटर्स में इसकी मुझे एक छोटी सी कटिंग मिली थी और उसी कटिंग को मैंने जो है पूरे समर्स में बचाया। बिल्कुल ऐसी मरी मरी चलती रही, लेकिन इसकी कटिंग कर करके कर करके प्रोपोगेट करके मैंने ये पूरा पोट भर दिया है। बहुत ही खूबसूरत लगता है। ये भी हैंगिंग बास्केट का प्लांट है। और ये है हमारा haworthia लिमीफोलिया। जब इसे धूप में रखते हैं तो ब्लैक सा हो जाता है इसका कल, इसका कलर और शेड में ग्रीन हो जाता है। और काफ़ी हार्डी जो है कैटेगरी में आता है haworthia succulent में। और पानी भी इसे कम ही चाहिए और कैक्टस की तरह दिखता है ये, लेकिन है ये succulent. और ये सबसे बड़ा वाला है मेरे पास haworthia का succulent लिमीफोलिया का। और इसमें देखिए फ्लावरिंग भी हो रही है। देखिए हर छोटे छोटे जो है ना इसमें वाइट कलर के फ्लावर्स निकलते हैं। और ये है हमारा haworthia जेब्रा, जेब्रा haworthia कहते हैं। ये भी haworthia फैमिली से ही बिलोंग करता है। इसका पैटर्न थोड़ा लाइनिंग वाला होता है जैसे जेब्रा का होता है, तो देखने में काफ़ी खूबसूरत लगता है। और बिल्कुल एक फ्लावर की शेप की तरह ये खिलता जाता है। और इसके जो साइड से नीचे से काफ़ी बेबी पप्स भी निकलते हैं, लेकिन थोड़ा स्लो ग्रोइंग होता है और मच्योर होने पे इसमें बेबी प्लांट्स निकलते हैं। और ये है haworthia एटेनुआटा, haworthia फैमिली से ही बिलोंग करता है, लेकिन इसके जो लीव्स हैं ना थोड़े एलोवेरा की तरह दिखते हैं, जैसे एलोवेरा के होते हैं ना, इसमें जेल भी होता है।
और ये हमारा topsy turvy, ये भी मुझे छोटी सी कटिंग मिली थी लास्ट ईयर, तो मैंने छोटे से कप में ही लगाया है। अब इसके जो है ऊपर से लीव्स जो हैं सारे झड़ रहे हैं, लेकिन नीचे से और साइड से इतने ज़्यादा बेबी प्लांट्स निकल रहे हैं ना, और छोटे से कप में ही लगा हुआ है। अब मुझे जो है इसे थोड़ा बड़े साइज़ का पोट देना होगा, शायद इसीलिए इसकी ग्रोथ नहीं हो रही है, तो इसे भी अब मैं जल्दी ही रिपोर्ट करूँगा। और ये है हमारा ब्लू चॉक स्टिक्स, हल्का ब्लू सा कलर आ जाता है इसमें, और इसके ऊपर ना ऐसे पाउडर सी कोटिंग होती है जो कि इसे धूप से बचाती है। और senecio फैमिली से ही बिलोंग करता है ये, senecio blue blue chalk sticks है इसका नाम। काफ़ी बुशी प्लांट है, ये मैंने ख़रीदा था। और ये भी हमारा senecio फैमिली से ही बिलोंग करता है, इसका नाम है senecio बार्बर टॉनिकस। और बिल्कुल ग्रास जैसा ये लुक देता है और बिल्कुल ट्री जैसा हो जाती है, इसकी शेप काफ़ी हाइट में हो जाता है और बुशी काफ़ी खूबसूरत लगता है ये प्लांट भी। और ये है सीडम पैचीफाइलम, ये मैंने नर्सरी से परचेज़ किया था, तो इसके जो रोज़ जैसा इसके पैटर्न है वो बिल्कुल बंद था, लेकिन अब ये काफ़ी खुल चुके हैं और बेबी प्लांट्स भी काफ़ी इसमें से निकल रहे हैं। और एक छोटे से सेरामिक आउल प्लांटर में मैंने इसे लगाया है। Succulent को अगर आप छोटे प्लांटर में लगाते हैं तो उनकी ग्रोथ काफ़ी अच्छी होती है, क्योंकि रूट्स उनकी कम ही फैलती है, तो हमेशा छोटे-छोटे प्लांटर में लगाएं। और ये है हमारा varigated jade, पोर्टुलाकारिया आफ्रा भी इसे कहते हैं और एलिफेंट बुश के नाम से भी जाना जाता है, लेकिन ये वेरीगेटेड में है। नॉर्मल जेड जो होता है वो ग्रीन कलर का होता है और इसके लीव्स में ना तीन कलर हैं, पिंक, हल्का ग्रीन और वाइट। और थोड़ा ये कम हार्डी है हमारे जो है रेगुलर जेड से, वो काफ़ी जो है हार्डी होता है, रफ टफ प्लांट होता है, लेकिन ये थोड़ा डेलिकेट होता है और धूप से इसे थोड़ा बचाना पड़ता है। और ये जो एक्चुअल में जेड है वो यही है क्रैसुला ओवाटा, और काफ़ी लकी प्लांट इसे माना जाता है। और स्टेम देखिए इसका कितना मच्योर और थिक है, और लीव से बहुत ही आसानी से ये प्रोपोगेट होने वाला प्लांट है। और जब मैं इसे नर्सरी से लेके आया था तो इसके पॉलीथीन में ही जो है ना एक छोटी सी कटिंग गिरी हुई थी, ये देखिए ये वाली, तो मैंने इसे छोटे से कप में जो है ग्रो कर दिया। अब देखिए इसके साइड से भी ब्रांच निकल रही है और इसमें जो है न्यू न्यू ग्रोथ भी हो रही है। और ये, ये भी इसी में लीव गिरा हुआ था और लीव से ही प्रोपोगेट हो रहा था, और अब तो ये काफ़ी बड़ा हो गया है। और ये भी क्रैसुला फैमिली से ही बिलोंग करता है, इसका नाम है क्रैसुला कैंप फायर। जब मैं नर्सरी से इसे लाया था और बिल्कुल ग्रीन था, जैसे ही मैंने इसे रिपोर्ट करके धूप में रखा तो ये देखिए ये इसमें अब रेड कलर आना शुरू हो गया और पूरा रेड हो जाता है जब हम इसे कंप्लीट धूप में रखते हैं। और काफ़ी आसानी से चलने वाला succulent है ये भी कम केयर में।
और ये है हमारा ghost plant, ये मदर प्लांट है और इससे मैंने लीव से और कटिंग से इसके बेबी प्लांट्स अलग कर कर के इतने प्लांट्स बना लिए हैं और लोगों में भी खूब बांटे हैं। ये देखिए, इसमें आपको पाँच छः प्लांट्स दिख रहे होंगे एक ही पॉट में। ये सारे बेबी प्लांट्स और लीव से प्रोपोगेट किए हुए हैं। और यहाँ भी अभी मैंने थोड़े दिन पहले इनकी कटिंग्स लगाई हैं। काफ़ी बड़े बड़े हो जाती हैं तो झुक जाते हैं, तो मैं इनकी कटिंग लगाता रहता हूँ। यहाँ भी कप में लगाए हुए हैं और साइड में आप देख रहे हैं वो काफ़ी लैगी हो गया था तो मैंने कट कर दिया। और नीचे से देखिए कितने बेबी प्लांट्स निकल रहे हैं इसमें से भी। ये भी काफ़ी हार्डी succulent कैटेगरी में आता है। और ये है ग्रेप्टोपेटलम मैंडोजे, ये भी ghost plant की कैटेगरी में ही है, लेकिन ये थोड़े लीव्स जो हैं इसके थोड़े छोटे होते हैं। और ये भी ghost plant की तरह ही फैलता है, लीव से बहुत ही आसानी से प्रोपोगेट हो जाता है और बिल्कुल फ्लावर की शेप इसने भी ली होती है, छोटे छोटे फ्लावर्स जैसे लगे हों, छोटे से पॉट में लगा हुआ है। और जो ये नेक्स्ट आप देख रहे हैं ये है sempervivum और हैंड्स एंड चिक्स भी इसे कहते हैं और नॉर्मल लैंग्वेज में हम इसे लक्ष्मी कमल प्लांट के नाम से जानते हैं और लोग इसे जो है काफ़ी शुभ मानते हैं घर में लगाना। और ये भी थोड़ा डेलिकेट है। और ये है echeveria कोलोराटा, बिल्कुल छोटी सी कटिंग इसी साल मुझे ये विंटर्स में मिली है, तो अब ये काफ़ी अच्छे से खिलना स्टार्ट हो गया है। नर्सरी से ही मुझे वहाँ घिरी हुई मिली थी तो मैंने उठा ली और अब काफ़ी अच्छे से ग्रो हो रहा है। और ये है हमारी जेली बीन सीडम, ये भी मैंने इसी साल ग्रो किया है, पिछले साल भी था लेकिन वो मर गया था, छोटी सी कटिंग ही थी। अब मुझे ये कटिंग मिली है तो अब ये अच्छे से ग्रो हो रही है और ये भी रेड हो जाती है धूप में रखने पर। और ये है हमारा string of banana, hanging succulent है, काफ़ी अच्छे से ग्रो होता है, काफ़ी हार्डी है। ये भी मुझे इसी साल कटिंग मिली है और देखिए कितना बुशी हो रहा है ये प्लांट भी, नीचे से भी ग्रोथ हो रही है और साइड से भी ब्रांचेस इसकी काफ़ी ज़्यादा निकल रही हैं। यहाँ भी मैंने इसे पॉट में लगाया हुआ है, एक्चुअली ये मुझे कटिंग्स मिली थी कहीं से तो मैंने इसे जगह जगह लगा दिया। और यहाँ भी देखिए पॉट में काफ़ी खूबसूरत लग रहा है ये भी। और नेक्स्ट है हमारा एलो मैकुलाटा, एलोवेरा फैमिली से बिलोंग करता है, लेकिन इसके लीव्स काफ़ी खूबसूरत होते हैं और जो इसके लीव्स में जेल होता है नॉर्मल एलोवेरा के कंपैरिजन में काफ़ी कम होता है। और इसमें देखिए एक मुझे कटिंग मिली थी छोटी सी, मैंने एक पॉट में लगाई हुई है, तो साइड से देखिए एक छोटा सा बेबी पप और निकल रहा है इसमें से। अब मैं इसे बड़े पॉट में शिफ्ट करूँगा ताकि इसकी ग्रोथ अच्छी हो और इसमें से और बेबी प्लांट्स निकले।
और ये है हमारा tiger tooth aloe. इसमें से भी इतने ज़्यादा बेबी प्लांट्स निकलते हैं, साइड से आपको दिख ही रहे होंगे। दो कटिंग्स मिली थी मुझे ये कहीं से। और ये देखिए ट्रे अरेंजमेंट बनाया था, इसमें मैंने लगा दिया और इसके नीचे से भी बेबी प्लांट्स निकल रहे हैं। और ये देखिए वेस्ट में लगाया है, छोटे-छोटे जो कप्स होते हैं चाय के टूट जाते हैं उनमें मैंने लगाया है। उनमें से भी देखिए छोटे से कप में भी से भी साइड से कितने बेबी प्लांट्स निकल रहे हैं और काफ़ी हार्डी है और ड्वार्फ एलोवेरा भी इसे कहते हैं। इसका साइज़ जो है छोटा ही रहता है लीव्स का। और ये हमारा कैलन कोई लैक्सीफ्लोरा, ठीक है, ये भी लीव से काफ़ी इजीली प्रोपोगेट हो जाता है। और ये देखिए कितना बड़ा हो गया और इसमें फ्लावर्स भी आने वाले हैं। छोटे से जो ब्रोकन पोट है उसमें मैंने इसकी कटिंग लगाई थी छोटी सी। अब देखिए इस कितनी हेल्थी ये इस तरीके से ये ग्रो हो रहा है और काफ़ी बड़ा हो गया है ये इसमें। और ये हमारा वेरीगेटेड कैलन कोई या वेरीगेटेड कलांचो है। इसके लीव्स में देखिए साइड से वाइट वाइट या पिंकिश सा शेड होता है और बीच में से ग्रीन है। लेकिन जो हमारा नॉर्मल देसी वाला कलांचो होता है ना, उसके कंपैरिजन में इसकी ग्रोथ काफ़ी स्लो हो जाती है। ये मुझे लास्ट समर्स मिला था तो काफ़ी स्लो ग्रोथ हो रही है। अब थोड़ी सी जब बड़ा हो जाएगा तो मैं इसकी पिंचिंग कर दूँगा। और ये हमारा gasteria का प्लांट है, ये भी एलोवेरा फैमिली से ही बिलोंग करता है। इसके लीव्स में भी काफ़ी जेल होता है और उसके लीव्स जो हैं काफ़ी थिक होते हैं। काफ़ी कॉस्टली मिलता है ये भी नर्सरी से। ये भी मुझे छोटी सी कटिंग ही मिली थी कहीं से, तो ये भी मैंने ऐसे कप्स में लगाता हूँ। मैं छोटे-छोटे ऐसे वेस्ट कप्स में लगा देता हूँ और उसमें ही ये अच्छे तरीके से हेल्दी तरीके से ग्रो होते रहते हैं। और ये भी एक कलांचो की वैरायटी है, succulent प्लांट ही है। और इसमें देखिए कितना बड़ा प्लांट हो गया और फ्लावर्स भी ऊपर आ रहे हैं इसमें। और ये भी कटिंग से बहुत ही इजीली प्रोपोगेट हो जाता है। और ये मैंने काफ़ी जगह लगाया भी हुआ है और लोगों में भी काफ़ी बांटा है। काफ़ी हार्डी है ये भी, कलांचो फैमिली से ही बिलोंग करता है। और ये हमारे अब सभी मदर ऑफ थाउजेंड्स या मदर ऑफ मिलियंस के प्लांट आ रहे हैं। ये ग्रीन वाला है, इनके लीव्स पे जो है छोटे-छोटे बेबी प्लांट्स बनते हैं और जगह-जगह जिस भी पॉट में ये गिरते हैं वहीं से इनका प्रोपोगेशन स्टार्ट हो जाता है। और ये देखिए ये भी मदर ऑफ थाउजेंड की वैरायटी है। लीव्स का पैटर्न देखिए कितना खूबसूरत है इसका। ये भी देखिए छोटे-छोटे कप्स में मैंने लगाए हुए हैं और काफ़ी हेल्दी तरीके से चल रहे हैं और बहुत ही हार्डी प्लांट है ये। इसका लीव्स का पैटर्न भी देखिए कितना प्यारा है।
बिल्कुल कम केयर में, कम पानी में, ज़्यादा पानी में आराम से चल जाते हैं ये succulent plants जो मदर ऑफ थाउजेंड है। और ये हमारा ruby necklace है, बहुत ही खूबसूरत। इसमें छोटे छोटे डेजी जैसे येलो कलर के फ्लावर्स आते हैं और जब इसे कंप्लीट धूप में रखते हैं तो बिल्कुल रेड कलर या पर्पल कलर इसमें आ जाता है और शेड में रखने पे बिल्कुल ये ग्रीन कलर का हो जाता है। हैंगिंग बास्केट में लगाने के लिए बहुत ही परफेक्ट प्लांट है ये। इसकी जो स्ट्रिंग्स हैं नीचे को लटकती रहती हैं। तो ये सारी मेरी succulent की collection है। मोस्टली मैंने कटिंग से, लीव से या किसी से एक्सचेंज करके ही succulent ऐड किए हैं। दो तीन succulent ही हैं जो मैंने परचेज़ किए होंगे, बाकी सभी मैंने फ्री ऑफ कॉस्ट तैयार किए हैं खुद से ही। और इसके अलावा और भी काफ़ी ज़्यादा succulent हैं, जैसे देसी kalanchoe, tangled heart, baby sunrose, normal है जो, वो मैंने आपके साथ शेयर नहीं किए हैं। तो अगर आपको ये मेरी succulent collection पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Happy gardening friends.